भारत की महिला क्रिकेट टीम ने जीत कर पर्चम लेराया है, महिला क्रिकेट टीम ने दक्षिन अफ्रिका को चार रन से हरा कर जीत दर्ज की है। गेंद एक सो तीज रन बनाकर अपना वंडे करियर में छठा शतक लगाया जबकि दक्षिन अफ्रिका की शुरुवात भी खराब रही कप्तान लॉरा बुल्वार्ट और मारी चेंड कैप की एक सो तौरासी रन की पार्टनर्शीप के लिए जहां पर भारत की टेंशन बड़ में भारत की बड़िया गेंदबाजी ने टीम को जीत हाशिल करवाई बता दे कि दक्षिन अफ्रिका की टीम के पास भारत ने 326 रन का लक्ष रखा था जिसको पूरा करते समय दक्षिन अफ्रिका ने 14 के स्कोर पर ही अपना पहला विकेट गवा दिया जबकि 54 रन का स्कोर करते हुए दूसरा विकेट गवाय टीम जैसे ही सरसट रन की भीतर पहुंची उसने तीसरा विकेट भी गवा दिया लेकिन यहां एंट्री हुई कप्तान लौरा बुलवर्ट और मारी चेंड कैम्प की जिनकी मेजवानी ने थोड़े देर के लिए तो मानो इंडिया की सां हमाई ही थो लेकिन आखिर में भारती मैला टीम ने ऐसी गिंदबाजी की कि दक्षिन अफ्रिका टीम का मैच पूरे तरीके से पलट गया और भारत के चार रन से जीत कर हासिल की